आजिस्थान से अगली कॉलर है सुनीता जी स्वागत है आपका जी नमस्कार नमस्कार जी मैं आपका प्रोग्राम देखती हूं अकीन साहब मुझे बहुत प्रसंद आता है आपका प्रोग्राम जी शुक्रिया मेरा मुझे पसंद करते हैं या इनको यह खुब्सूरत है आपके साथ से देखते हैं लेकिन आप जो नुसके बताते हैं घरेलू वह बहुत अच्छे लगते हैं हमें और मुझे मेरी समच्य के लिए पूछना था मेरी कमर में लेफ साइड में बहुत दर्द रहता है नीचे के हिस्से में और जामती हो जाता है ऐसा लगता है खिंच मेरी उमर 41 साल है चीक है अच्छा बेटा यह योगा से हुआ है आपको देखिए योगा करने वाले अलग लोग होते हैं और अब योगा छोड़ दीजे और योगा से कभी नजला ठीक नहीं हो सकता नजला एक ऐसी बिमारी है जो उन लोगों को होती है जिनका इम्मूनिटी कमजोर होती है इम्मूनिटी की दवाइं ले तो नजला ठीक होता है अच्छा इसके लिए आप गौन सिया ले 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 एक आता है काला गौन गौन सिया यह असली लेना ज़रूरी है नकली बहुत मिलता है करवा बहुत होता है और यह है तो बस दस बारा रुपे रोज की रो बहुत अच्छा है कहीं भी दर्द हो कमर में हो टांगों में हो या किसी की बॉड़ी पाड़ में अदा किराम सुबह अदा किराम शाम नाशते और रात को खाने के बाद आप पानी से बगार चरुबी के दूस से या रईस है तो दूस से भी ले सकते हैं यह आपके तमाम द हो तुमेर्त की नौभत हो इसमें बड़ी खुड़त रखी है उपर वालेने काला जिया और जेना जोरी है बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम को पसंद करने के लिए अप्वक कर काऊन की हे बाध कर निया मेरी इसी के साथ मैम्त है अगले पानी जाता है और धूणला पाना पानी जाता है और गैस बनती है। उम्र क्या है आपकी? पैसर अक साल, ठीक है। और मुझे सुगर भी है, बिलेड पेसर भी है, और मेरे आदधी सैड में नहीं है, उल्टी तरब, सर्वाइकल का दर्द होता गर्दन तक होता उलते हाथ में ये बिमारी है मुझे पेट साब मेरा कभी होता ही नहीं है ठीक है बहुत बहुत गौर से सुनें मेरी बात देखिए सर्वाइकल का तो इलाज ये है कि आप एक्सेर्साइज देखिए ये आपको दिन भर करें मेरी तरफ से तो ये हिदायत है कि तीन मिनट करें लेकिन आप चाहें तो दिन भर कर सकते हैं ये कान इससे मिलाना है देखिए ऐसे इस से मौधा नहीं इठाना है ओर व Łरतें क्या करती है ऐसे मौधा उठा कर ऐसे मिला देती नहीं मौधा방ही रहे अपना खाबाई वही रहे और ऐसे मिलाना है ये तीन मिनट कम अज खा मौझ करेM और तीन मिनट ऐसे पूरी तरह मौड गे बिल्कुल तुश्मन समझ के या ऐसे तीन मिनट करें या इससे ज्यादा करें ये सर्वाइकल दस बारा दिन में कहां चला गया आप धूनते रह जाएगी ये मेरा अनुभाव है और जो बाकी जितने मर्ज आपने बताए हैं शूगर पेट की परेशानी और परेशानी ऐसी ड जैतुन का सिरका ले ले जैतुन का सिरका असली वाला तीन चम्मश सुबा तीन चम्मश शाम नाश्ते और रात की खाने के बाद एक ग्लास पानी में मिलाके ले ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल होना चाहिए शूगर भी कंट्रोल होनी चाहिए और ये आप ले चाहे तो कि गुजार सके यह बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत हैं आपका हालो क्या नाम है कहां से बात कर रहे हैं आपकी नस पे नस चड़ जाती है और दर्द होता है नार कर जाती है नाफ जी अगर नाफ है तो वो पेट का पाबलम है तो नाफ अगर है तो उसके लिए ऐसे सीधा ऐसे हाथ कर लें आप कान से मिला ले और बगएर घुटने मोडे ऐसे अपना पैर पकड़े पकड़ नहीं पाएंगे और कोशिश करें बार बार बगएर घुटने मोडे अपने पैर चुने की कोशिश करें और बार-बार करें चाहे चुवे जाएं या नहीं या फिर आप किसी पाइप पर ऐसे पकड़ के और उसे अब ऐसे उठाते हैं जैसे एक्सराइज करते हैं ऐसे तो इससे आपकी नाफ अपनी जगा पर आ सकती है अगले कॉलर है लखनाव से प्रेंग का जी स्वागत है आप का बताई लिए नमस्ते हाकिन साथ जी आदाव जी ये कहना था कि साथ साल पहले मेरा गॉल ब्लैडर का ऑपरेशन हुआ तो उसके बाद से मेरा पेट जैसे सही नहीं रहता है पहले सिटी अलग थी पहले कुछ भी खाते थे तो पेट की प्रॉब्लम नहीं होती थी अब य जब तक दवा खा रहे हैं तब तक थोड़ा सा कंट्रोल में रहती है लेकिन जब जैसे ही बंद हुआ तर आप नॉर्मल भी चीजे कभी कभी खाते हैं तो भी आपका ठराग हो जाता है और इस होता है कि तुबा फ्रेश हुए उसके बाद भी कभी ऐसा होता है कि आपको द अच्छी कंडिशन थी और अब यह हो गया है कि आप बहुत इतना खा भी नहीं रहे हो और बैठ जाता है कि पतर नहीं खा लेंगे तो ऐसा ना हो कि फिर से हमारा पेट खराब हो जाए तो इसके लिए असीम साब को यह अनुख्छा बताईए जिससे थोड़ा आराम मुले ह हुम हाँ देखिए वाकई यह होता है और गॉल ब्रेडर का काम दो दो चीजे हैं जो गॉल ब्रेडर का काम करती हैं जिनको भी रिमूव कराने की ज़रत हो गई हो गॉल ब्रेडर की तो फिर लहसन और अदरक अपने खाने में इतना इतना डालने लगी है जिसके खाना बनाते ना तो महिलाओं का यह है कि इतनी सी अदरक डाल दी इतना सा लहसन डाल दिया नहीं इतना लहसन और इतनी अदरक डाल दिया करें खाने में सब के खाने में आएगा उनको भी फायदा होगा और आपको को वजम करना, उसको उसकी जगा पर पहुंचाना और एसीडिटी बेचैनी या अनीजी जो आदमी महसूस करता है, इससे फाइदा होता है. ये घरे नुसका करके देखे, वरना फिर आपको एक नुसका बनाना पड़ेगा, अगर इससे फाइदा हो जाए तो बहुत अच्छा नहीं तो सौफ, धनिया, आमला सुका हुआ और मेती दाना, ये दो दो सो ग्राम खरीदें, और इसमें सो ग्राम या डेड़ सो ग्राम रसाइन जैतून के नाम से एक चीज आती है, जिसे नमक जैतून मी कहते हैं, देखने में तो नमक जैसा होता है, लेकि नमकी नहीं होता है, तो इसलिए ब्रेट पेशर वाले भी ले सकते हैं, देख सो ग्राम इसे मिला का पॉडर बनाए और एक चमश सुबा एक चमश शाम खालिया करें पानी से, ये आपके पूरे सिस्टम को पेट के वैसा ही कर देगा, जिसे कॉल बेडर से पहले आपका था, बहुत आसानी आपके लिए मुम्किन है, अगले कॉलर है दिली से निर्मला जी स्वागत है आपका, हालो, हान जी, नमस्कार में, नमस्कार बताईए, में मेर को एक साल से मतलब कमर में दर्द रहता है, और ये कमर का दर्द मतलब राइट साइड के जो लेक्ट है, उससे लेके और नीचे तक मतलब भी 80 तक इसकी से लगती है, उम्र क्या है अपकी, मेरी उमर है 51, ना दिके निर्मला जी, इसी को साइटिका कहते हैं, साइटिका होता क्या है कि हमारे डिस्क में प्राबलम हा जाती ही पहले, जब उसका सही इलाज में मिलता तो ये डिस्क कुछ रगों को दबाने लगती है, जो हमारे टांगों की तरफ खुन सप्लाई के लिए जाती है, वो खुन जो तेजी से जाना चाहिए, वो डॉब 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 जाता है, कत्रा कत्रा जाता है, इसकी वज़े से ये सब परिशानी शुरू हो जाती है, तो एक तो आपका वेस्टन टायलेट इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है, ये कुर्सी वाला ऐसे लोगों को जरूर करना जो जरा सबहल के लिए नकली भी बहुत मिलता है और बड़ा कड़वा होता है, जायके में बहुत कड़वा है, या मैंने अपने जीवन में इत्ती कड़वी कोई चीज नहीं देखी, तो ये सो ग्राम अगर आपको असली मिल जाए, तो आदा ग्राम सुगा, आदा ग्राम पानी से, बगर चर्बी के दूस से, या तूस से भी ले सकते है, जो लोग की टाइम टीक पैशन नहीं है, ये सो ग्राम खत्म होने से पहले लोगों को रोग मुख करता है, ऐसा मेरा अनुभव है, एरो माटेरियल है, लेना चाहिए असली, और बहुत सस्ता पड़ता है, ग लिए है कि दस बारा रुपे की फ्रोग दाना की दो खुराक होती है, तो सस्ता भी है, महगा भी है, लेकिन असली मिल गया, तो सौ ग्राम काफी है, और सुबा शाम काएं फाइदा उठाएं, जी, किरन कानपूर से अगली कॉलर स्वागत है आपका, आपका, नमस्कार, बत ठीक है, आपकी उम्र क्या है, मेरी 57, सिर्फ कंधे में तरदे है, हाँ, हाँ, सुकर भी है मेरे, ठीक है, और देखिए, इस हाथ से कोई ताकत वाला काम ना करे, और अभी मैं बता रहा था, गौन सियाह, असली अगर मिल जाए, आदा आदा गिराम काना है, और इस से बहुत जोर का काम नहीं करना है, जो भी हाथ में आपके तकलीफ मोंड़े में, वरना ये बहुत परिशान करता है, आपरेशन तक की नौबत आ जाती है, गौन से असली ले ले, नकली बहुत मिलता है, या फिर आप कैप्सूल टी केर, टी केर एक कैप्सूल आता है, वो सु हालो, आजी, जी, नमस्कार, विनोट जी, सवाल करेए, एस मेडम में रकेम साफी, नमस्कार, जी, जहीं दादा, बताएजे विनोट जी, क्या सवाल है, जी, ऐसा है, में बहुत अट सार, लगबद 8 साल कहे तर हो, उसको असर, जब भर्त जो है, एक तो अंडर्वेट था तो बच्चा और उसकी सुगा डून होगी थी सार बेदा होने के तीसरे जिनबाद ही ठीक है तो उसके बाद सार उसको एडमिट कर गया था हमारे पास जोली ग्राट होस्पीटल का जहरत उनके बीच में तो मेना साव मेना एंटी-बाइटिक का उनकोर सुरू किया तो अब जैसे जैसे बच्चा बड़ा उसको तो बैट भी नहीं पाता था बाद लेटा ही रहता था बैट से तो लग गया सर वापना वो बच्चा जो इस समय उसके उम्मर जो है प्रजेंट टाइम में आठ सा या एट प्लस में है सर वो बैट से लग गया मूमेंट पूरी है लेकिन चल नहीं पाता है और जैसे बच्चे चल लेते हैं चल लेते होगी इसको कहते हैं उकर के पहलों से चल लेते हैं उख शुगर के क्या हाल है तरह का नाइद नोर्मल लागी है माइंड दिमाग पूरा अंगा ग्या दिमाग पूरा इसको देरा कहा है एक बुर्चा थी महीं है थार वो उन्हें को चुनता सब कुछ है लेकिन बोल नहीं पाता था कुछे एक वर्ड बोलेते हैं खाले ख़ा आट अगरा या एसे कुछे आपके सुनने का, तो मैं काफी दिन से आपका प्रोग्राम देख रहा हूं, मुझे मेरे ही यह सोग है कि एक बार मैं उस बच्चे को आपको दिखाना चाहता हूँ. ठीक, आपके बहुत चोटा बच्चा है और थोड़ा सा इसकी दिमाग की ग्रोथ कम है, और देली में आप साच करेंगे हमारे दवाखाने तो दिली में दिखाना पड़ेगा, करोल बाग में भी है और कई जगा पर हैं देली में, तो वहां दिखा दें तो बहुत ज़्यादा अच्छा हो, अच्छा मैं जो ये गौन सिया वगयरा बताता हूँ, ये उसके लिए बहुत भारी पड़ेंगे, या तो ये बारा साल से जादे का हो, तब दे सकते हैं, या मैंने बताया और आपने इसको कुलत दे दिया, तो नुकसान हो सकते हैं, बहुत तेज होता है, और मैं चाहूंगा कि इसके लिए आप या तो दो अखरोट और दस किशमिश रोज आना एक बार कम असकम किलाए करें, इस बच्छे को, अखरोट चील का, घर में चीलें अखरोट, तोड़ें मतलब, चीलें चीलाएं ना लाएं, और इससे ग्रोथ में फर्क पड़ता है, इसक माजून अखरोट प्रायश आती है, वो आदा आदा चमच दो टाइम दे सकते हैं, इस तरह से इलाज करें, बारा साल से ज़्यादागा होगा तो मैं प्र इसको बहुत आसानी से आपको ऐसे निसके बता सकता हूँ, जो बहुत जल्दी फायदा हो जाए.